Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग करने जा रही हूँ, इस रीडिंग में मैं देखूंगी कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, ठीक है। आज फाइव फाइव portal है, सो इस portal में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर के अंदर क्या चेंजेस आए हैं या क्या कुछ सोच रहे हैं वो आप दोनों के रिश्ते को लेकर के। आप कांटेक्ट में है, नो कांटेक्ट में है, किसी के लिए देखना चाहते हो, जानना चाहते हो कि वो व्यक्ति आपके लिए क्या सोचते हैं जिनसे आप प्यार करते हो, जो आपके लव वन है, जिसे आप चाहते हो, या आपके फ्रेंड्स, क्रश, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। सो आप किसी के लिए भी देख सकते हो। ये फाइव फाइव portal है, सो इस फाइव फाइव portal में आपको पॉजिटिव रहना है। इस फाइव फाइव portal में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, ठीक है, चाहे वो रिश्तों को लेकर के हो या लव रिलेशनशिप हो या कोई भी रिश्ता क्यों ना हो, डेफिनेटली चेंजेस आते हैं। इस फाइव फाइव portal में जो चेंजेस आते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी होती है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा अपने डे टू डे लाइफ में एक्टिव हो जाते हो अपने काम को लेकर के। सो, मैं आपको थोड़ा सा फाइव फाइव portal के बारे में बता देती हूँ, ठीक है, देन हम अपनी रीडिंग स्टार्ट करेंगे। सो, इस फाइव फाइव portal में क्या होता है, अगर आप किसी के साथ कनेक्शन में हो, रिश्ते में हो, सो डेफिनेटली वो रिश्ता जो है या तो एकदम से बन जाएगा, ठीक है, उस रिश्ते में एकदम से बात बन जाएगी, या दो लोग जो होते हैं जो आपस में रहते हैं रिश्ते में, वो कहीं ना कहीं अपनी सेल्फ ग्रोथ पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, ओके। अगर इस फाइव फाइव portal में आपने ये सोचा है कि मुझे अपने ऊपर ध्यान देना है या मुझे अपने लिए काम करना है, सो डेफिनेटली चीज़ें जो है वो फेवर, आपके फेवर में वर्क करती है, ठीक है। इस टाइम पे प्रेयर्स बहुत ज़्यादा करें, पॉजिटिव अफर्मेशन आप दोहरा सकते हो, ठीक है, वाटर मैनिफेस्टेशंस कर सकते हो। सो बहुत सारी ऐसे रिचुअल्स और रेमेडीज है जो जिसे करके आप अपने लाइफ को बेटर बना सकते हो। अगर आप अपने आप पे ध्यान देते हो इस फाइव फाइव portal में, सो डेफिनेटली आपका जो पर्सन है, सामने वाला जो व्यक्ति है, वो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी से प्रभावित जरूर होते हैं, ठीक है, एंड आपकी तरफ आकर्षित जरूर होते हैं। बट इस फाइव फाइव portal में आपको अपने लिए ज़रूर काम करना चाहिए, प्रेयर्स करनी चाहिए, अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए चीज़ें, एक्टिविटीज़ जो है वो ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। कब से कब तक कर सकते हो आप? सो फाइव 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 आप आज से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। आज फाइव फाइव portal है, सो आप आज से स्टार्ट करके पंद्रह से बीस दिन इसे आराम से कर सकते हो, ओके। अगर लेट देख रहे हो वीडियो तो इस फाइव फाइव portal के मंथ के अंदर आप देख रहे हो, मई के महीने में जो फाइव फाइव portal है उसमें आप देख रहे हो, सो कर लो। अगर आप फाइव फाइव portal के बाद इस वीडियो को देख रहे हो, सो आप रीडिंग देखो, बट जो रेमेडीज है, जो चीजें हैं वो आप अप्लाई मत करो, ठीक है, बिकॉज उस समय क्या होता है, ये portal खत्म होकर सिक्स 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 का portal आ जाता है, राइट। सो एंड चलिए हम अपनी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आई होप कि आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा, ठीक है। आपको प्रेयर्स करना है एंड वाटर मैनिफेस्टेशन कर सकते हो आप। सो वाटर को क्या करना है, अपने पास रखना है, ठीक है। और आपको अफर्मेशंस बोलने हैं या आप पूजा करने बैठ रहे हो या कुछ मेडिटेशन कर रहे हो, सो अपने पास एक uh, पानी का ग्लास रख लीजिए, कांच का ग्लास हो सकता है, ठीक है, कांच का ग्लास लोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। आ, बाकी आप जो भी अपने रेगुलर लाइफ में यूज़ करते हो आप वो उसमें भी ले सकते हो पानी को, ठीक है। आपको लेना है, देन उसमें अफर्मेशंस आपको डालनी है, राइट। अगर आप नहीं इस तरीके से अफर्म नहीं कर पा रहे हो, सो आप जब पूजा करने बैठते हो या जिस भी तरीके से जैसे आप अपने इष्ट देव को, गॉड को, जिस भी रिलीजियस धर्म को आप मानते हो उसके अकॉर्डिंग आप प्रेयर्स करो, ओके। उसके अकॉर्डिंग आप अपने ईश्वर को पूजा पाठ करते हो या प्रेयर्स करते हो, देन उस वाटर को पूजा पाठ या प्रेयर्स आपका जब आ, समाप्त हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, उसके बाद उस पानी को पी लेना है। पॉजिटिव सोचते हुए, फील करते हुए आपको ये पानी पी लेना है, राइट। देन इससे क्या होगा, आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी। जिस भी काम को या सोच के आप कर रहे हो, सो डेफिनेटली ये चीज़ें हो जाती है। सो वो चीज़ें में कहीं ना कहीं आपको हेल्प ज़रूर मिलती है, ओके। सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस फाइव फाइव पोर्टल में आपके लिए आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, ठीक है। सो चलिए हम देख लेते हैं, एक मिनट। हाँ, तब तक आप अपने पार्टनर का ध्यान कर लीजिए अच्छे से, उनका नाम दोहरा लीजिए मनी मन। Okay, universe divine angels guide करें और बताएं मेरे व्यूअर्स जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हैं उस पर्सन की फीलिंग्स क्या है, उनकी ट्रू फीलिंग्स क्या है, यूनिवर्स बताएं। ओके, सो सारे कार्ड्स खुद से आ गए, ठीक है। The tower, we have five of pentacles, reverse नहीं आए, ठीक है, ये मेरे uh, उल्टे गिरे हैं कार्ड्स, रिवर्स नहीं आए। Ace of pentacle and ace of sword, so सारे एसेस के कार्ड्स हैं। एसेस की एनर्जी आई है। We have knight of wands, okay, ten of swords, we have three of swords, the tower, clear messages दीजिए यूनिवर्स, क्या सोच विचार कर रहे हैं ये पर्सन, क्या सोच रहे हैं इस रिश्ते को लेके। Nine of swords, the star, nine of pentacles, clear messages दीजिए यूनिवर्स। सो स्ट्रांगली मुझे यहाँ पे नंबर थ्री मिला है, okay, and knight of cups.
Six of swords, okay, and bottom of the deck की एनर्जी है दी फुल, ज़ीरो। ओके, नंबर ज़ीरो है। अब पता नहीं ज़ीरो से क्या रिलेट कर रहा है। ओके, हो सकता है इनके, अम, बर्थ ईयर में लास्ट में ज़ीरो लगते हो, ठीक है, ये भी पॉसिबल हो सकता है, बिकॉज ये मैसेज मिला सो मैंने आपको दे दिया, ठीक है। लेट्स क्लैरिफाई द कार्ड्स। हम कार्ड्स को पहले क्लैरिफाई कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं ये भी देखूंगी कि आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, ठीक है। सो मिस मत कीजिएगा, ये डिवाइन गाइडेंस हो सकती है आपके लिए, एंजल्स की तरफ से मैसेजेस हो सकते हैं, ठीक है। जिस भी तरीके से आप लेना चाहो आप ले सकते हो। फाइव ऑफ पेंटिकल्स को क्लैरिफाई करें universe, clarify the five of pentacles. Okay, playfulness. So five of pentacles की एनर्जी को क्लैरिफाई कर रहा है playfulness. And bottom of the deck की एनर्जी है साइलेंट। सबसे पहले मैं इनकी राशि बता देती हूँ। इनके, अ, एनर्जी में जो राशियां पिक हुई है वो राशि है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, एक्वेरियस है कुंभ राशि, एरीज है मेष राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, ओके, वृष, कन्या, मकर राशि है, तुला, धनु राशि, मीन राशि, पाइसेस, ओके, सैजिटेरियस है। सो, ये सारे स्ट्रॉन्ग साइन मिले, ठीक है। नंबर मैं बता दूं, number three, number nine, number nine strongly represent हो रहा है। ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर के अंदर जो है स्ट्रेंथ की कमी है, ठीक है। ये पर्सन अपने अंदर स्ट्रेंथ नहीं ला पाते। हालांकि आप देखते ऐसे हो कि ये पर्सन काफ़ी नॉलेजेबल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज्ञानी है, या फिर, अ, किसी तरीके से ये, अ, दुनियादारी की समझ रखते हैं, ठीक है। देखने के लिए आपको ऐसा लगता होगा, बट ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा बच्चों वाली एनर्जी लेके रखते हैं, ठीक है। ये आपको दिखाते हैं भाई बहुत ज़्यादा प्लेफुलनेस हूँ, बहुत सारी एनर्जी है मेरे अंदर, ठीक है, मैं हर काम को करने का अंदर में जुनून रखता हूँ या रखती हूँ। सो बहुत सारी पॉजिटिविटी आपको इनके अंदर दिखती होगी, या आपको ऐसा लगता होगा भाई ये पर्सन तो अपने लाइफ में खुश है। अ, फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी को प्लेफुलनेस क्लेरिफाई कर रहा है, तो ये, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके पर्सन जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा उदास है, ठीक है, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं। बट ये व्यक्ति आपको, आप देख सकते हो व्यक्ति इस कंडीशन में, ठीक है, विद फाइव ऑफ पेंटिकल्स। अब देखो किस तरीके से ये व्यक्ति खुद को इन्होंने कैद कर लिया है, एक रूम में इन्होंने खुद को बंद कर लिया है और ये दिखाते ठीक ऐसा है लोगों को, ठीक है। काफ़ी प्लेफुल है भाई, इनके लाइफ में हंसते रहते ये हमेशा, लाइक एक, अ, सर्कस में एक जोकर कैसा होता है, उसके अपने पर्सनल लाइफ में भी कितने इश्यूज होते हैं। सो आपके पार्टनर, अ, सर्कस में नहीं है या फिर, अ, जोकर नहीं है, ठीक है। मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि किस तरीके से, अ, व्यक्ति जो है, अ, जो भी व्यक्ति जो सर्कस में काम कर-, करते हैं सो वो कैसे होते हैं, लोगों को काफ़ी हंसाते हैं, राइट, हैप्पीनेस देते हैं, लोग जाते हैं देखने के लिए, कितना ज़्यादा वो उनको हंसाते हैं, सो उनका काम है, राइट।
बट उस सर्कस जो दिखा रहा होता है उस व्यक्ति के लाइफ में, आ, उनके पर्सनल लाइफ में क्या इश्यूज है, उनके रिश्ते में क्या इश्यूज चल रहे होते हैं या उनके आसपास क्या इश्यूज होती है, ठीक है, वो उस पर्सन को ही पता होता है। बट कहीं ना कहीं वो लोगों को दिखा रहा होता है वो काफ़ी खुश है। लोग भी सोचते हैं भाई इन सर्कस वाले तो कितने खुश रहते हैं, हंसते रहते हैं, ठीक है। सो, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ऐसा ही कुछ प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं आपको, ठीक है। ये काफ़ी दुख तकलीफ में है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा उदास है। हालांकि की है इनके पास, ऐसा नहीं है कि सारे रास्ते दरवाजे बंद हो गए हों आप तक पहुंचने के, डेफिनेटली ये पहुंच सकते हैं। आपके पार्टनर को हो सकता है रिसेंट पास्ट में, ठीक है, किसी तरीके का फाइनेंशियल लॉस हुआ है इनको, किस तरीके से लॉसेस का सामना करना पड़ा है इनको, बिकॉज जिस तरीके से इनकी एनर्जी पीक हो रही है ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है अपने करियर लाइफ में कहीं ना कहीं बहुत सारे इश्यूज फेस कर रहे हैं और इनको ऐसा भी लग रहा है कि आपने कहा था, ठीक है, उसने कहा था ऐसा हो। सो ये व्यक्ति को ऐसा लगता है कि आपने इनको डेफिनेटली कहा था, ठीक है, कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा या नहीं रहूंगी, सो हम दोनों अलग हो जाएंगे, सो ये सही नहीं होगा। किसी तरीके से आपने इनको कुछ ऐसी बातें कही थी जिस तरीके से आपने कहा था, हो सकता है इस व्यक्ति को वो मैसेज डायरेक्ट गया हो कि आपके ना रहने के बाद इस पर्सन के लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन बनेगी या जो हालात है वो सही नहीं होंगे। सो इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं रियलाइज कर पा रहे हैं, ठीक है, कि आपने इनको वार्न किया था, पहले ही कहा था, अब जब आप नहीं हो सो इनके लाइफ में किसी तरीके का तूफान मचा हुआ है, ठीक है, किसी तरीके से बवंडर मचा हुआ है इनके लाइफ में। सो ये इस चीज़ को महसूस कर पा रहे हैं, डेफिनेटली इनको चीज़ें महसूस हो रही है। ओके, दिखा नहीं रहे, जता नहीं रहे, बट डेफिनेटली महसूस तो हो रही है इनको। एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें, universe clarify the ace of pentacles. So दो कार्ड आ गए, ठीक है, हमें लेना पड़ेगा। स्ट्रेस एंड साइलेंस, ओके, ये चुप है बट ये डेफिनेटली स्ट्रेस में है, स्ट्रेस में तो है ये व्यक्ति, फाइनेंशियल लॉस के कारण काफी ज्यादा स्ट्रेस में लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है इनके जीवन में काफी ज्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन बना हुआ है। ओके, कंफ्यूजन है इनके माइंड में, बहुत सारे डाउट्स नजर आ रहे हैं। नंबर सेवन रिप्रेजेंट हुआ है, सो नंबर सेवन रिप्रेजेंट करता है केतु को। ओके, हो सकता है इनके बर्थ चार्ट के सातवें हाउस में, ठीक, सेवेंथ हाउस में इनका केतु जो है काफी डिस्टर्ब दे रहा है इनको, जिनके कारण ये पर्सन कंफ्यूज हो रहा है। ओके, बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं, इनको क्लियरिटी नहीं मिल रही है। आप ठीक देख सकते हो एस ऑफ पेंटिकल्स के ठीक नीचे नाइन ऑफ सोर्ड्स है, राइट। मैं कार्ड्स इससे एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, बिकॉज बहुत सारे लोगों के डीएम्स भी आते हैं कि मैम हमें टैरो रीडिंग सीखनी है, क्या आप सिखाते हो, अवेलेबल है। सो मैं नहीं सिखाती, बट मैं रीडिंग के दौरान कोशिश करती हूँ कि मैं कार्ड्स को एक्सप्लेन करके किसी तरीके से आपकी मदद कर दूँ, ठीक है। सो, अगर फ्यूचर में होता है सो मैं डेफिनेटली आप लोगों को सिखाऊंगी, बट करेंटली पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। बट फ्यूचर में कभी करूँगी सो डेफिनेटली आप कर सकते हो। ओके, अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, सो बहुत सारे ऐसे कोर्सेस हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारे से दिख जाएंगे, ठीक है। सो आप वहां से कर सकते हो। तो नंबर सेवन जो रिप्रेजेंट करता है वो रिप्रेजेंट करता है केतु को। सो हो सकता है इनके सातवें स्थान पे इनके बर्थ चार्ट के जो सेवेंथ हाउस है उसमें कहीं ना कहीं केतु की पोजीशन जो है वो अच्छी नहीं है, जिसके कारण ये व्यक्ति हमेशा कंफ्यूजन में रहते हैं, चुप रहते हैं, ठीक है, कुछ बोलते नहीं है। आप जितना भी एफर्ट डाल लो या कुछ भी क्यों ना कर लो, ये व्यक्ति जो है किसी तरीके का एक्शन आपकी तरफ नहीं लेते, हमेशा कंफ्यूज खुद भी रहते हैं, आपको भी कंफ्यूज करके रखते हैं। सो किसी तरीके से आप इस व्यक्ति से परेशान हो चुके हो, ओके। ऐसा लग रहा है कि आप इनको हंस के लाइक टाटा बाय बाय बोल देना चाहते हो, ठीक है, बहुत हो गया, अब अपने जीवन की तरफ आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हो, बट इस व्यक्ति को ये सारी चीजें देख के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। ये काफी ज्यादा पेन महसूस कर रहे हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी जो है वो काफी हैवी एनर्जी होती है, ठीक है। और ऐसा लग रहा है ये व्यक्ति आपको सामने से प्रपोज करना चाहते हैं, अपने जीवन में वापस लेके आना चाहते हैं या आपको, बट कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि आपको वापस लाने में या आपसे वापस कनेक्शन बनाने में किसी तरीके का लॉसेस का सामना इनको करना पड़ सकता है, जिसके कारण ये व्यक्ति जो है वो चुप। एस ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई करे। ओके, सो यहाँ पे कार्ड आ गया है सपरेशन। डेफिनेटली नंबर टेन की एनर्जी आई है, ऐसा लग रहा है आप दोनों के बीच में सपरेशन है, ठीक है। कंपटीशन एनर्जी बनी हुई है, ऐसा लग रहा है आप दोनों के बीच में काफी ज्यादा कंपटीशन है, या ये व्यक्ति जो है आपको एक कंपटीशन की तरह देखते हैं कि आपको पाना या आपको हासिल कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल हो सकता है इनके लिए, ठीक है। सो एक फ्लो के साथ चलते हुए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है व्यक्ति जो है काफी ज्यादा फ्लो के साथ चल रहे हैं, फ्लो के साथ चीजों को करना चाहते हैं। ऐसा लग रहा है जो चीजें जहाँ पे है वो वैसे ही पड़ी रहे, अगर नेचुरल तरीके से अगर यूनिवर्स को सही करना होगा तो आप दोनों के बीच में चीजें सही हो जाएंगी, बट उसके पहले ये व्यक्ति जो है किसी तरीके का स्टेप लेते हुए नजर नहीं आ रहे, किसी तरीके के एक्शन में ये नजर नहीं आ रहे हैं, ओके। बियॉन्ड इल्यूजन्स, सो कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के मन में बहुत सारे इल्यूजन्स भरे पड़े हुए हैं। ऐसा लग रहा है कि ये आपको लेकर के बहुत अलग-अलग धारणाएं बना रहे हैं अपने मन में, ठीक है। अपने माइंड में जो है बहुत अलग-अलग सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं। इनको एक पल लगता है कि सब कुछ सही हो जाएगा आप दोनों के बीच में, और एक पल ही इनको ऐसा लगने लगता है कि अब वो समय रहा ही नहीं, वो एनर्जी आप में रही नहीं जहाँ पे सारी चीज़ें सही हो जाए। सो किसी तरीके से ये व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इल्यूजन्स क्रिएट करते हैं, आप दोनों के रिश्ते को भी काफ़ी उलझा के रखते होंगे, आप सुलझ नहीं पाते हो या आपको इसमें कुछ अच्छा आउटकम दिखाई नहीं देता है, ठीक है। नंबर थ्री रिप्रेजेंट हुआ है, सो ये नंबर थ्री रिप्रेजेंट करता है नॉलेज को, ओके। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के अंदर डेफिनेटली नॉलेज की कमी है, ठीक है। जुपिटर इनका जो प्लैनेट है किस तरीके से लग रहा है वीक है, जिसके कारण उसकी पोजीशन अच्छी नहीं है जुपिटर की, okay. So number three represent करता है नॉलेज को। सो इनके अंदर ना डेफिनेटली नॉलेज की कमी है।
ये नॉलेज ऐसा नहीं है कि इनके काम के रिलेटेड है, बट हाँ सबको बहुत अच्छी सलाह दे देते होंगे ये, बट जब बात आती है आप दोनों के रिश्ते की, सो ये व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं सही निर्णय नहीं ले पाते, आप दोनों के रिलेशनशिप में सही आउटकम नहीं निकाल पाते, ठीक है, किस तरीके से एक्शन नहीं ले पाते। ये व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा इल्यूजन्स में रहते हैं और कहीं ना कहीं आपको भी इन्होंने बहुत लंबे समय से हो सकता है कन्फ्यूजन में रखा है। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी को क्लेरिफाई करें यूनिवर्स। हो सकता है ये व्यक्ति आपको पास्ट में अपना नहीं मानते थे या इनको ऐसा लग रहा है कि इनके आसपास के जो लोग हैं इनका भला चाहते हैं, आप नहीं चाहते हो किसी तरीके से। हो सकता है किसी तरीके से आप इनके मनी के पीछे हो या फाइनेंशियली आपके पार्टनर इंडिपेंडेंट है, फाइनेंशियली काफ़ी ग्रो कर रहे थे पास्ट में, सो आप इनके पैसों के पीछे हो या कुछ भी किसी तरीके का भ्रम इस व्यक्ति के मन में था, ठीक है। तभी बियॉन्ड इल्यूजन्स की एनर्जी आ रही है, ऐसा लग रहा है इस पर्सन को पास्ट में भ्रम था आपको लेकर के कि आप इनके पैसों के पीछे हो, आप इनके लग्जरियस लाइफ के पीछे हो, आप इनसे प्यार नहीं करते, या इनके पास अगर पैसा नहीं है, स्टेबल लाइफ नहीं है, सो आप इनको छोड़ के चले जाओगे। बट इस समय कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है ऐसा रियलाइज कर पा रहे हैं, अपने अंदर ये महसूस कर पा रहे हैं कि आप इनके ट्विन फ्लेम या सोलमेट हो, ठीक है। सो चांसेस स्ट्रांगली है कि आप इनके ट्विन फ्लेम या सोलमेट हो, जिसके कारण ये व्यक्ति आपके बिना रह नहीं पाते, डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा तड़पते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं आपको लेकर के, बट ये पर्सन जो है कुछ कह नहीं पाते डेफिनेटली, बट चाहते ज़रूर हैं कि आपके साथ रिश्ता बने, ठीक है। थ्री ऑफ सोर्ड्स को क्लेरिफाई करें, universe clarify the three of swords, clarify करें थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी को। We are the world, definitely number ten again represent हुआ है। सो, इनको ऐसा लगता है कि इस दुनिया की भीड़ में, ठीक है, ये आपको खो देंगे या फिर आप दोनों के बीच में ऐसी सिचुएशन बनी है जहाँ पे इनको ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको पाना काफ़ी ज़्यादा कठिन है। सो नंबर टेन रिप्रेजेंट करता है कॉम्पिटिशन को, कंपटीशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। सो हो सकता है आप दोनों में किसी तरीके की मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है जिसके कारण आप दोनों ही एक दूसरे से घुल मिल नहीं पा रहे, बातचीत नहीं कर पा रहे, या आप दोनों में इक्वल एनर्जी नहीं बन रही है, ठीक है। बट ये व्यक्ति जो है आपके बिना काफ़ी ज़्यादा पेनफुल एनर्जी को फील करते हैं, ठीक है। दी टावर की एनर्जी को क्लेरिफाई करें, ओके। डेफिनेटली आप दोनों के बीच में ना सेपरेशन है, ठीक है, रिस्ट्रिक्शन है, किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन आप दोनों में है, या तो इस व्यक्ति के लाइफ में किसी तरीके का कोई रिस्ट्रिक्शन है, आपके पर्सन के जो आपके पार्टनर का जो माइंड है वो स्टेबल नहीं रहता, ये कभी भी एक स्टेबल स्टेबल रिलेशनशिप में नहीं रह पाते, या इनका आउटकम जो है रिश्तों के मामले में इनका जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा नहीं होता है, ठीक है। इनको खुद ही लगता है कि ये हमेशा डे ड्रीमिंग करते रह जाते हैं, सामने वाले व्यक्ति के बारे में सोच कर सोच विचार करते रह जाते हैं।
इनको ऐसा लगता है कि सामने वाले व्यक्ति के बारे में सोच विचार करते रह जाते हैं, बट इनको आउटकम जो है वो पॉजिटिव रिसीव नहीं हो पाता है, ठीक है, या किसी तरीके से बात बनते बनते बिगड़ जाती है, ठीक है। द ड्रीम की एनर्जी आई है, नंबर सिक्स है यहाँ। सो काफ़ी ज़्यादा ड्रीम करते हैं, ऐसा लगता है आप दोनों आपको लेकर के सोच सोचते बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आप देख सकते हो नाइन ऑफ सोर्ड्स में भी व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं डाउन होकर के सोचते हुए आपको नजर आएगी, ठीक है। यहाँ पे एक लेडी है एंड ये कहीं ना कहीं अपने बहुत उदास है, ठीक है, बेड पे है और बहुत ज़्यादा उदास है। इसको ऐसा लग रहा है कि मेरे लाइफ में ही ऐसा क्यों होता है, या मेरे ही आ, लोग मुझे ऐसा क्यों कर देते हैं, या मैं ही कभी किसी रिश्ते में स्टेबल क्यों नहीं रह पाता, ठीक है। सो गलती होती, ठीक है, ठीक है, गलती होती ज़रूर है, बट सामने वाला व्यक्ति एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, या किसी तरीके से सामने वाला व्यक्ति जो है काफ़ी कॉन्फिडेंट रहता है खुद को लेकर के कि भाई आप में गलती है या आप सही नहीं हो, ठीक है, वो अपने में खामियां और कमियां जो है वो नहीं देख पाता, जिसके कारण लोग जो है समटाइम्स ईगो में रह जाते हैं। ओके, सो कुछ इस तरीके से है आपके पर्सन का, जो ये खुद में बहुत ज़्यादा मैं मैं की एनर्जी में है, आई मी माई सेल्फ की एनर्जी में ये पर्सन है, जिसके कारण ये सच्चाई नहीं देख पा रहे हैं आप दोनों के रिश्ते को, ठीक है, आप दोनों के रिश्ते की सच्चाई नहीं देख पा रहे हैं, जिसके कारण इनको काफ़ी ज़्यादा पेनफुल सिचुएशंस का सामना करना पड़ रहा है। दी स्टार की एनर्जी को क्लेरिफाई करें। डेफिनेटली आपके साथ एक लाइट एनर्जी में आना चाहते हैं, रैम्बो की एनर्जी बन रही है, ऐसा लग रहा है आपके जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है, ठीक है। जब से आप इस व्यक्ति के जीवन से गए हो, ये व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं स्टेबल नहीं है अपने लाइफ में, या अपने लाइफ में उन सारी चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं जो इनको करना चाहिए। आपके साथ एक सेपरेशन वाली एनर्जी में है ये डेफिनेटली। आप दोनों के बीच में बॉन्डिंग जो है वो स्ट्रांग नहीं हो पाता इस पर्सन को, ऐसा लगता है। पॉलिटिक्स की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि इस पर्सन के माइंड में ऐसी ऐसी चीज़ें आती हैं जिससे ये आपको मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है। अगर इनको आपसे प्यार है, बात करना है, सो ये आपसे डायरेक्टली बात नहीं करेंगे, मुझे तुम्हारी याद आ रही है, मुझे तुमसे बात करना है, ठीक है, ऐसा नहीं करेंगे ये। कहीं ना कहीं आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश करेंगे, स्टॉक करना या फिर आपको खुल के अपनी बातें ना बताना, ठीक है, चुप चुप से रहना और आपको समझ में नहीं आएगा। सो किसी तरीके का दो चेहरा इनका हो सकता है। Five of pentacles and playfulness की एनर्जी जो है वो रिप्रेजेंट कर रही थी। सो पॉलिटिक्स की एनर्जी भी कहीं ना कहीं यही रिप्रेजेंट कर रही है। एंड अगेन नंबर सेवन आया हुआ है। सो किसी तरीके से ये डिस्टर्ब तो है, कंफ्यूजन में है कि आपको क्या दिखाना है, आपको अपना रियल फेस दिखाना है या जिस सिचुएशन में अभी है या वो फेस ये आपको दिखा दे। लाइफ का कौन सा फेस आपको दिखाए, हैप्पी वाला या फिर इनके लाइफ में रियल में जो चीज़ें चल रही है वो आपको दिखा दे। अगर वही चीज़ अगर आपको वो दिखा देते हैं सो आप तो इनको भाव ही नहीं दोगे, ठीक है। आप तो भाई ऐसा दिखाओगे कि आ, मैं ही सब कुछ हूँ, ठीक है। आप किसी तरीके से आपका लेवल बढ़ जाएगा, जो कि ये व्यक्ति नहीं चाहते, ओके। आप देख सकते हो हर हंसते चेहरे के पीछे इनका एक दुख भरा चेहरा आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है, एक सैड फेस आपको नजर आ रहा होगा। तो ये व्यक्ति खुश नहीं है रियल लाइफ में, तो ये खुश नहीं है, बट दिखा जरूर रहे हैं कि भाई खुश है। आप इनको सोशल मीडिया पे लाइक देखोगे ना, सो बहुत ही लाइक ऑकवर्ड सा बिहेव करते हुए आपको नजर आएंगे। किस तरीके का स्टेटस, स्टोरी या फिर डीपी गायब रहना, ठीक है, ना लगाना, कुछ ऐसी एक्टिविटीज ये डेफिनेटली कर रहे हैं। हीलिंग नहीं हुई है इस पर्सन की, अगर हीलिंग होती सो डेफिनेटली आपकी तरफ बढ़ते ज़रूर, आपको प्रपोज ज़रूर करते, ठीक है। और ये डे नाइट ना ड्रीम करते हैं, ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जो है डे नाइट ड्रीम करते हैं, ऐसा लगता है ड्रीम में ही सारी चीज़ों को ये देखते हैं, ड्रीम में ही विजुअलाइज करते हैं, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, इल्यूजन्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, बट ट्रस्ट नहीं है। सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई कर रहा है ट्रस्ट, तो कहीं ना कहीं आप दोनों में ट्रस्ट मिसिंग है, ठीक है, या आप इन पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, या आप इन पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, या आपके पर्सन आप पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, जिसके कारण ये पर्सन जो है अपनी फीलिंग्स को, अपनी बातों को आपके सामने खुल के रख नहीं पाते, ठीक है। नंबर सेवन रिप्रेजेंट हो रहा है, सो ऐसा लग रहा है कि आने वाले नेक्स्ट सेवन डेज में इस पर्सन की तरफ से कोई ना कोई मैसेजेस या कुछ ना कुछ एक्टिविटी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। या ये पर्सन आने वाले किसी भी मंथ की सेवन लाइक सात तारीख को ये आ सकते हैं, ओके, किसी भी मंथ की सात तारीख को ये आ सकते हैं। सो डेफिनेटली एनर्जी काफी क्लियर आ रही है, ओके। अब इस रिश्ते में ना कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो है पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, काफी लंबे समय से ये लाइक आपको निग्लेक्ट कर रहे थे या बात नहीं कर रहे थे या किस तरीके से आपसे कनेक्ट नहीं होना चाह रहे थे, बट इस टाइम पे ये कहीं ना कहीं चाहते जरूर है कि ये आपके साथ कनेक्शन में आ जाए, ठीक है। सो इनके मैसेजेस देख लेते हैं, ज़्यादा नहीं लेंगे हम, तीन मैसेजेस में लूंगी, ठीक है। सो एक आ गया है, डिवाइन क्लियर मैसेजेस दीजिए, ये व्यक्ति क्या सोच रहे हैं, क्या चाहते क्या हैं, क्या मैसेजेस हैं इनके, क्लियर मैसेजेस दीजिए divine. Okay, eleven eleven union will be का यूनियन हो सकता है, ठीक है, आने वाले नेक्स्ट सेवन डेज में, या पॉसिबिलिटीज बन रही है। डेफिनेटली यूनिवर्स की तरफ से ऐसा लग रहा है एंजल्स आपको ऑलरेडी साइन दे रहे हैं, किसी तरीके से आप साइन देख भी रहे हो, ठीक है। I am sorry this is taking so long. हो सकता है व्यक्ति आपको सॉरी कहना चाहते हैं, किसी तरीके की मिस्टेक इन्होंने करी है, ठीक है, उसके लिए आपको ये सॉरी कहना चाहते हैं। सो आने वाले समय में ऐसा लग रहा है ये व्यक्ति आपको डेफिनेटली सॉरी कहेंगे और बहुत जल्द ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बिकॉज ये काफ़ी पेनफुल सिचुएशन में है, सेपरेशन का सामना कर रहे हैं, ओके। सो ये आ सकते हैं। So claim this energy guys, because ये व्यक्ति आना चाहते हैं। स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटीज है कि आने वाले नेक्स्ट सेवन डेज में, ओके, या वन टू टू वीक्स में ये पर्सन डेफिनेटली आना चाहेंगे, बिकॉज इनको कनेक्ट करना है आपसे। I am coming towards you, wow, so beautiful energy, so beautiful message. कहीं ना कहीं ये व्यक्ति सच में आ रहे हैं, ये आपको मैसेज के थ्रू भी बताना चाहते हैं कि I am coming towards you, बहुत जल्द मैं तुम्हारे तरफ आने वाला हूँ, बट एनर्जी इनकी ब्लॉक है। हीलिंग का कार्ड आया था, ठीक है, सो, ये आपको प्रपोज तो करना चाहते हैं बट ये व्यक्ति हील नहीं है, ठीक है? इनको हीलिंग की बहुत ज़्यादा नीड है। अगर इनकी हीलिंग हो जाती है सो ये कहीं ना कहीं आपकी तरफ बढ़ सकते हैं, बिकॉज इनकी एनर्जी जो है वो ब्लॉक नज़र आ रही है। ओके, सो ये व्यक्ति आना ज़रूर चाहते हैं। यूनिवर्स मुझे बताएं क्या ये व्यक्ति आएंगे तो क्या मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए या उनके लिए क्या मैसेजेस हैं, बिकॉज बहुत लोग क्या होता है ना भाई, बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं कि भाई पार्टनर आ गया, फिर से साइकिल्स रिपीट होते हैं, राइट? आप फिर से वही सारी चीज़ों का सामना करने लगते हो, वो वही या वही सारी चीज़ें आपके साथ रिपीट होने लगती है जो पास्ट में हुआ करती थी। फिर आना, इनका ऑन एंड ऑफ करना, बार बार आपको ब्लॉक कर देना, बात ना सुनना, ठीक है। सो किसी तरीके से अगर आप अपने लाइफ में स्टेबल हुए हो, संभल गए हो अगर आप अपने जीवन में, ठीक है, सो थोड़ा सा सोच समझ के इनके तरफ कदम बढ़ाएं, ठीक है। हालांकि प्यार है, ऐसा नहीं है कि आप दोनों में प्यार नहीं है, डेफिनेटली है, इमोशंस है, बट थोड़ा सा लाइक अवेयर होके चलने की कोशिश करें इस रिश्ते में, ठीक है। बिकॉज ये पर्सन आपके बिना काफ़ी ज़्यादा अधूरा महसूस करते हैं। सो ये व्यक्ति अगर आपकी तरफ बढ़ते हैं सो आपको क्या करना चाहिए इस रिश्ते में, यूनिवर्स गाइड करे इस रिश्ते में क्या करना चाहिए, गाइड करे यूनिवर्स। वन टू, ठीक है। सो, आपको इंट्यूशंस अपने हिसाब से, ठीक है, आपको जो भी कार्ड मन कर रहा है, कार्ड वन कार्ड टू, ओके, या जो भी कार्ड वन कार्ड टू, आपको जो भी कार्ड अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है या आपको लग रहा है कि मुझे इस कार्ड को सिलेक्ट कर लेना चाहिए, मेरे मैसेजेस इसमें होंगे, सो डेफिनेटली आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आप लग, आप हो सके तो वीडियो को रोक लो, पॉज कर लो, उसके बाद आप लाइक इंटेंशनली लाइक इंट्यूशन से अब चुनने की कोशिश करो, ठीक है। कोई ऑप्शंस मैं यहाँ पे नहीं रखूँगी। रैम्बो, मैंने आपको कहा ना रीडिंग के दौरान कि रैम्बो की एनर्जी बन रही है, आप देखो यहाँ पे, ठीक है। कम्युनिटी का कार्ड है, डेफिनेटली आपके लाइफ में ब्लेसिंग्स आने वाली है, बहुत सारी ब्लेसिंग्स ऐसा लग रहा है इस फाइव फाइव के पोर्टल में। हर एक पोर्टल में ना एक डोर ओपन होता है, राइट। उस डोर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ब्लेसिंग्स, यूनिवर्स की गाइडेंस हमारे लिए होती ज़रूर है, ठीक है। अगर आपने नोटिस किया होगा, सो जनवरी के मंथ से लेके दिसंबर तक बारह पोर्टल्स होते हैं, ट्वेल्व डोर्स, ठीक है, बारह दरवाजे होते हैं जो हमारे लिए खुलते हैं हमारे लाइफ के, ठीक है। सो अगर इन ट्वेल्व पोर्टल्स में आप अपनी विश मैनिफेस्ट करते हो या कोई भी एक्टिविटी करते हो, सो डेफिनेटली वो चीज़ें पूरी ज़रूर होती हैं, ओके। सो आई होप कि आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। तो सबसे पहले मैं देखूंगी कार्ड वन के लिए क्या मैसेजेस हैं, ठीक है, यूनिवर्स की तरफ से। टेकिंग रिस्क, डेफिनेटली आप इस रिश्ते में अगर चाहते हो कि इस रिश्ते में मुझे रिस्क लेना चाहिए या किसी भी तरीके से कुछ है आपके पर्सन की तरफ से या कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन या आपके पर्सन उस रिश्ते में भी रहना चाहते हैं, आपके साथ भी कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो भाई ये आपका डिसीजन होगा, ठीक है। बट स्ट्रांगली यहाँ पे यूनिवर्स आपको कह रही है कि आपको अपने लिए फ्लाई करना है, ओके, एक ईगल कैसा होता है? आपको स्ट्रेंथ के साथ अपने जर्नी में आगे बढ़ना है, ठीक है। आपको रिस्क लेना है खुद में, आप अपने लाइफ में बेटर करो, बिकॉज यहाँ पे आप अकेले यहाँ पे मुझे दिख रहे हो, ऐसा लग रहा है आपके अंदर बहुत सारी स्ट्रेंथ है और आप अकेले उड़ने का भी दम रखते हो, ठीक है। एक ईगल कैसा होता है, ठीक है, वो एक ईगल कैसा होता है, वो किसी के साथ नहीं उड़ता है भाई, वो बहुत शक्तिशाली होता है, ओके। वो जो है आसमान में अकेला उड़ना पसंद करता है, राइट। उसके पंख जो है बहुत ज़्यादा भारी होती है, बहुत ज़्यादा वेट होता है उसमें, बट उसके बाद भी वो उसको लेके उड़ता है, ठीक है। हालांकि लो, लोग बोलते, ठीक है। सो उसी तरीके से कहीं ना कहीं आपके लाइफ में कितने भी बर्डन क्यों ना हो, उन सबको थोड़ा सा लाइक ऐसा नहीं है कि इग्नोर करोगे आप, राइट। बर्डन हर किसी के लाइफ में होता है, प्रोफेशनल अच्छा होता है लाइफ, सो पर्सनल लाइफ में इश्यूज रहते ही है, ठीक है। सो अगर आपके लाइफ में बहुत सारे इश्यूज हैं, सो आपको अपने लाइफ में एक रिस्क लेना होगा और आपको अपने ऊपर काम करना होगा। आपको इतना ज़्यादा उड़ान भरना है अपने जीवन में, इतना सक्सेसफुल होना है। और डेफिनेटली ऐसा लग रहा है यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स हैं। अगर आप किसी तरीके से रिस्क लेते हो, अपने लाइफ में आगे बढ़ते हो, सो यूनिवर्स आपको डेफिनेटली हेल्प करेगी, ओके। ऐसा नहीं है कि यूनिवर्स आपको ब्लेसिंग्स नहीं दे रहे हैं या आपकी बातें नहीं सुन रहे हैं। ऐसा लग रहा है ईश्वर आपकी जो भी प्रार्थनाएं आप करते हो डेफिनेटली वो ईश्वर तक जाती ज़रूर है, बट आप अपने आप को, अपनी शक्ति को नहीं पहचान पा रहे हो, ठीक है, कि आप कितना ज़्यादा ऊंचा उड़ भी सकते हो, उड़ान भर सकते हो अपने जीवन में, बट इस बात का एहसास शायद आपको नहीं है। सो इसलिए यूनिवर्स यहाँ पे कह रही है कि अगर आप किस कोई रिस्क लेना चाह रहे हो अपने लाइफ में, या कहीं जाना चाह रहे हो स्टडी के लिए, या कोई जॉब इंटरव्यू के लिए ट्राई कर रहे हो, अगर आपको लग रहा है, अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि भाई मुझे इसमें रिस्क नहीं लेना चाहिए, सो आप अपने सिचुएशंस के अकॉर्डिंग ले सकते हो, ठीक है। सो ये जनरल रीडिंग है, सो जो मैसेजेस मिल रहे हैं मुझे मैं आपको दे रही हूँ, ठीक है। आपके पर्सनल रीडिंग से एक्चुअली एग्जैक्टली क्या होने वाला है। सो कार्ड टू के लिए देख लेते हैं क्या मैसेजेस हैं। आ, कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी है, ठीक है। आप लियो राशि के हो सकते हो। सो यूनिवर्स यहाँ पे आपको ये मैसेज दे रही है कि आप तो बहुत शक्तिशाली हो, जैसे एक जंगल में एक राजा कैसे शेर होता है, राइट। ये कार्ड्स जो है मुझे सिमिलर मैसेजेस दे रहे हैं, मैसेजेस ही दे रहे हैं, ठीक है। आपके अंदर पॉसिबिलिटीज, पोटेंशियल है कि आप अपने जीवन में कुछ बहुत अच्छा कर सकते हो। आप अपने आप को लाइक आप हो शेर, ठीक है, लाइक आप अपने आप को समझते हो कि भाई मैं कुछ नहीं हूँ, मेरे अंदर कोई स्ट्रेंथ नहीं है, या मैं अगले पर्सन की तरफ मैं इस एक्शन नहीं ले सकता, या मैं आप हो सकता है उस पर्सन को छोड़ना चाहते हो बट आप लाइक छोड़ नहीं पा रहे हो, आपको कोई ना कोई कनेक्शन, कुछ ना कुछ महसूस होते रहता है अपने पर्सन के साथ, ठीक है। तो इस समय कहीं ना कहीं आपको अपने लाइफ पाथ पे ध्यान देने की ज़रूरत है। यूनिवर्स आपको कह रहा है कि आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए, आप अकेले भी काफ़ी हो, ठीक है। आप अपने पाथ में चलने के लिए अकेले ही काफ़ी हो, आप चल सकते हो, आप उन सारी चीज़ों को कर सकते हो जो आपको करना चाहिए।
शेर को कभी भी किसी आ, संगत की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अकेले भी काफ़ी होता है अपने आप में। सो, उसी तरीके से आप अपने आप में अकेले में काफ़ी हो। ओके, सो जो यूनिवर्स आपको मैसेजेस दे रहे हैं या आपके आसपास क्या एक्टिविटी हो रही है, क्या आप ईश्वर से मांग रहे हो, क्या प्रेयर्स कर रहे हो, सो आप उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। डेफिनेटली आपके लाइफ में देर से ही ना सही बट चीज़ें आपको रिसीव ज़रूर होंगी। अगर इस समय नहीं हो रही है सो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, डेफिनेटली अपकमिंग इवेंट्स में आपको चीज़ें ज़रूर मिलेंगी, ठीक है। और काफ़ी पॉजिटिव मैसेजेस आए हैं, सो क्लेम ज़रूर कीजिएगा। ओके, सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, ढेर सारा प्यार दीजिए। सो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Bye guys.